दस गुना तेज़ी से बाल बढ़ने लगेंगे, साथ ही में स्मूथ एंड सिल्की काले घने मोटे बाल होंगे इस 100% नेचुरल पावरफुल रेमेडी से। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। इसमें हम दो से तीन चीज़ों का यूज़ करेंगे, वो भी घर की चीज़ें होंगी और इसमें आपका एक भी रुपया खर्चा नहीं होगा। बस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए, दो तीन स्टेप में ये पूरी प्रोसेस है। और हाँ, वीडियो पसंद आए तो दोस्त के साथ शेयर करना ना भूले। तो यहाँ पे हमें चाहिए अनार। जैसे कि हम सभी को पता है अनार खाने के बहुत ज़्यादा फायदे हैं, वैसे ही इसके पत्तों के, इसके छिलके के भी बहुत ज़्यादा फायदे हैं हमारे स्किन के लिए भी और हेयर के लिए भी। बस आपको इसे सही तरीके से यूज़ करना होगा। और यहाँ पे देखिए अनार जैसे हम छीलते हैं, दानों को हम अच्छे से खा लेते हैं पर उसका छिलका कचरे में फेंक देते हैं, पर इसी छिलके का आज हम यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के अनार लिए हैं और उसके छिलकों को निकाल लिया है। चाहो तो आप थोड़ा ही इसे बना सकते हो या फिर बहुत ज़्यादा भी बना के एक ही बार में रख सकते हो। और यहाँ पे देखिए कैसे इसे बनाना है देखते हैं। उसके लिए क्या करना है, जो अंदर के बीज है रेड वाले, वो भी आप थोड़े बहुत अगर लेना चाहते हो तो ले सकते हो या फिर सिर्फ छिलका ही यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। और हाँ, आप ये वीडियो किस गांव से या शहर से देख रहे हो मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए, ताकि मेरा वीडियो कहाँ कहाँ पहुँचा मुझे पता चल सके। तो देखिए यहाँ पे छिलके मैंने एक कटोरी के लगभग लिए हैं। और यहाँ पे हमें चाहिए लोहे का बर्तन। अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हो, पर लोहे के बर्तन में बनाओगे तो और भी इसके ज़्यादा आपको फ़ायदे मिलेंगे। तो यहाँ पे मैंने लोहे का तवा लिया है, इसके ऊपर मैंने डाल दी है जो छिलके हमने निकाले थे अनार के वो। और यहाँ पे हमें लगभग डेढ़ ग्लास के करीब पानी डालना है। छिलके के हिसाब से आप पानी कम ज़्यादा कर लीजिए। अब हम मीडियम गैस पे इसे पकाएंगे लगभग पाँच मिनट के लिए। जैसे इसमें उबाल आएगा, इसका जो पानी का कलर है पूरा डार्क ब्लैक कलर हो जाता है, बहुत ही सुंदर कलर आता है। और ये लिक्विड हमारे बालों के लिए अमृत के समान हो सकता है इसे अगर आप सही तरीके से यूज़ करते हो तो। इसे यूज़ करने के दो तीन तरीके हैं, तो चलिए देखते हैं इसे पहले कैसे पकाना है और कब ये पूरा बन गया है कैसे पता चलेगा। तो उसके लिए देखिए क्या करना है, इसे बीच बीच में थोड़ा सा चलाइए और जैसे दो मिनट होंगे पानी बहुत ज़्यादा इसे गर्म हो जाएगा तो आप देखोगे पानी का कलर हल्का सा काला होने लगता है। अगर आपके बालों को आपको कोई कलर देना है, जैसे कि अगर आपको थोड़ा रेडिश कलर देना है बालों को, तो उसमें आप ना इस लिक्विड में डाल सकते हो एक तो चाय पाउडर या फिर यहाँ पे आप डाल सकते हो बीट रूट। इन दोनों चीज़ों से भी बालों को बहुत सुंदर कलर आता है। और अगर आपको सिर्फ काला करना है बालों को, सफ़ेद बाल है या फिर सिर्फ आपको काले बाल चाहिए, तो इसमें आपको कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। और देख सकते हो पाँच से छः मिनट बाद ये जो पानी है कितना ज़्यादा अच्छे से तैयार होता है और पूरा ब्लैक होता है, काला हो जाता है। और बस इस लिक्विड को हम थोड़ा सा ठंडा करेंगे और ये हमारे बालों के ऊपर एक कवच की तरह काम करता है, अमृत की तरह काम करता है। तो इसको यूज़ करने का जो पहला तरीका है, एक तो आप इसे बॉटल में भर के पूरे पंद्रह दिन से बीस दिन तक, एक महीने तक यूज़ कर सकते हो। फ्रीज के अंदर इस भर के रखिए। और यहाँ पे हम इसे एज अ बालों के लिए स्प्रे यूज़ कर सकते हैं, सीरम यूज़ कर सकते हैं। तो इसे बस हफ्ते में हमें दो से तीन बार लगाना है इस तरीके से बालों के ऊपर, बालों के जड़ों में, जैसे हम ऑयलिंग करते हुए वैसे हल्की हल्की मसाज करते हुए इसे लगाना है। बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है, बाल बहुत जल्दी स्मूथ एंड सिल्की हो जाते हैं। साथ ही में आप देखोगे बालों का झड़ना बंद हो जाता है। इस लिक्विड को दूसरा तरीका यूज़ करने का, आप चाहो तो इसमें थोड़ा शैम्पू डाल के बाल धोने के लिए भी यूज़ कर सकते हो, उससे भी आपको बहुत ही कमाल का रिजल्ट मिलेगा। और साथ ही में अगर आप बालों में मेहंदी लगाना पसंद करते हो तो उसमें आपको क्या करना है, जैसे मेहंदी मिक्स करने के लिए आप कोई लिक्विड यूज़ करते हो तो वहाँ पे आपको इस लिक्विड को यूज़ करना है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने थोड़ा लिक्विड निकाल लिया है, तो इसके अंदर मैं डालूंगी थोड़ी सी मेहंदी और इससे अगर आप बालों पे ऊपर लगाते हो तो आप देखोगे बाल बहुत ही अच्छे से शाइन करने लगते हैं। और अगर आपके बालों में डैंड्रफ है तो वो भी कम हो जाता है और इससे भी बालों से जुड़ी हुई दिक्कतें दूर होने लगती है। इसमें डबल फ़ायदा होता है, एक तो आप मेहंदी लगाते हो तो मेहंदी भी लगानी आपको हो जाएगी और जो हमने बनाया है लिक्विड उसके भी फ़ायदे आपको मिलेंगे। और ये बालों के ऊपर भी बहुत टाइम तक रहता है, जैसे हम मेहंदी लगा कर रखते हैं तो अच्छा रिजल्ट भी आता है। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। चाहो तो आप इसे सीरम की तरह भी यूज़ कर सकते हो, मेहंदी लगाने भी यूज़ कर सकते हो और बाल धोने के लिए भी यूज़ कर सकते हो। आप अपने हिसाब से बस इसे कितना कम ज़्यादा बनाना है उसके अकॉर्डिंग सारी चीज़ों को ले लीजिए तो ये बनके तैयार हो जाएगा। देखिए एक चीज़ से हमने इसे बनाया जो कि हम कचरे में फेंकने वाले थे छिलके से, और बहुत ही अच्छा ये रिजल्ट देता है। एक बार आप अगर गूगल पे भी सर्च करोगे तो आपको इसके रिजल्ट मिलेंगे। जो अनार के छिलके का रस होता है उससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है हमारे स्किन के लिए और बालों के लिए। तो ये हमने बनाया बालों के लिए। तो देखिए यहाँ पे हमें दूसरी चीज़ चाहिए, वो है अनार के पेड़ के पत्ते। तो यहाँ पे मैंने फ्रेश पत्तों को लेके अच्छे से सुखाया है और इसे सूखा रखा है घर में बना के। चाहो तो आप फ्रेश पत्ते हैं अगर आपके पास तो फ्रेश यूज़ कर लीजिए या फिर सूखे हुए इस तरीके से यूज़ कर सकते हो। इसका पाउडर भी आपको मार्केट में मिलेगा। और ये जो अनार का तेल होता है ना वो मार्केट में बहुत ज़्यादा महंगा मिलता है, जो कि आज हम घर पे बनाने वाले हैं। अगर आप एक बार बालों के ऊपर इसे लगाओगे ना तो देखोगे कमाल का रिजल्ट आता है, देखकर चौंक जाओगे। पहली बार में ही बहुत कमाल का ये रिजल्ट देता है। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाना है। तो यहाँ पे मैंने अनार के पत्तों को सुखा के थोड़ा बारीक कर लिया है। इसके बाद यहाँ पे हमें एक बर्तन लेना है। यहाँ पे मैंने एक छोटी सी कढ़ाई ली है, इसके अंदर हम ये डालेंगे पत्ते। इसके बाद देखिए हमें डालना है कोकोनट ऑयल। यहाँ पे आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हो, पर बेस ऑयल मैंने कोकोनट ऑयल यूज़ किया है, जो कि सबके घर में अवेलेबल होता है और अच्छा भी होता है और रिजल्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो इसके लिए मैंने कोकोनट ऑयल को लगभग लिया है सात आठ चम्मच के करीब। तो देखिए यहाँ पे तीन चार चम्मच के करीब मैंने ये पाउडर लिया था पत्तों का और उसके हिसाब से ऑयल ले लीजिए। अब हम रखेंगे इसको गैस के ऊपर गर्म करने के लिए। पर यहाँ पे आपको बहुत ही एक ज़रूरी बात का ध्यान रखना है कि ये जो ऑयल है ना, इसे सही टेम्परेचर पे गर्म करना पड़ेगा, इसे बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा।
जिस
आप इसे छः महीने के लिए भी बनाकर रख सकते हो, जब चाहे तब यूज़ कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पे कैसे इसे गर्म करना है, कैसे पहचाने कि ऑयल बन चुका है। तो यहाँ पे पत्ते जो हमने डाले थे ना, उसे हमें गोल्डन डार्क ब्राउन ऐसे करना है, बिल्कुल जलाना नहीं है, काला नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखिए। और ये जो तेल है ना, बिल्कुल आपको दो से तीन मिनट में बनके तैयार मिल जाएगा। जैसे पत्ते अगर आपने गीले लिए हैं, फ्रेश पत्तों का यूज़ किया, थोड़ा टाइम लग सकता है, पर सूखे हुए पत्तों का तो बहुत ही जल्दी ये बन जाता है। तो देखिए यहाँ पे मैंने ऑयल बना लिया है, गैस को बंद कर दीजिए। इस तरीके से डार्क गोल्डन ब्राउन ये हमें करना है और इस ऑयल को बिल्कुल भी गर्म नहीं यूज़ नहीं करना है, नॉर्मल टेम्परेचर पे रख के आप इसे हफ्ते में तीन बार यूज़ कर सकते हो। रात में लगा के सुबह बालों को वॉश कर दीजिए। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए, आपके बालों की जुड़ी हुई सारी दिक्कतें दूर हो जाएगी। और हाँ, वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूले। ऐसे यूज़फुल वीडियोज़ मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू.